आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है यहाँ पे हमारा find the effective capacitance between A and B of the arrangement shown. Okay, तो यहाँ पे हमें कुछ अरेंजमेंट गिवन है, तो यहाँ पे हमें इफेक्टिव capacitance फाइंड आउट करना है ए और बी के बीच में क्या होगा। ओके, तो यहाँ पे देखो जो फर्स्ट फिगर गिवन है हमें यहाँ पे, तो थ्री माइक्रोफेरेड और सिक्स माइक्रोफेरेड के यहाँ पे दो कैपेसिटर लगे हुए हैं और नीचे फोर माइक्रोफेरेड है और ट्वेल्व माइक्रोफेरेड है। ओके, तो यहाँ पे हमें ए और बी के बीच में क्या निकालना है, इक्विवेलेंट capacitance फाइंड आउट करना है। ओके, तो यहाँ पे देखो इन capacitance को नाम दे देते हैं, इसको सी वन, ये सी टू हो गया और ये सी थ्री हो गया यहाँ पे और ये हमारा सी फोर हो गया। तो यहाँ पे देखो हमारा जो C one and C two है they are in series. Okay, तो ये किसमें है, सीरीज कॉम्बिनेशन में है। तो यहाँ पे इनका जो इक्विवेलेंट capacitance हो जाएगा one upon C dash is equal to क्या आ जाएगा, one upon C one plus one upon C two. So यहाँ से देखो one upon C dash is equal to क्या आ जाएगा, वन अपॉन सी वन है यहाँ पे हमारा थ्री माइक्रोफेरेड और सी टू है यहाँ पे हमारा six microfarad. So one upon C dash is equal to यहाँ से सिक्स एलसीएम आ जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा मेरा टू और प्लस वन, यहाँ पे हो जाएगा थ्री अपॉन में सिक्स। सो सी डैश की वैल्यू आ जाती है यहाँ से मेरी six by three that is equal to two microfarad. Okay, तो इन दोनों का जो इक्विवेलेंट capacitance आ गया मेरा वो कितना आ गया, टू माइक्रोफेरेड आ गया। अब सिमिलरली जो नीचे वाले capacitance है C three and C four, they are also in series combination. C three and C four are in series combination. So यहाँ पे भी देखो इनका जो इक्विवेलेंट capacitance आएगा one upon C double dash is equal to क्या आ जाएगा, one upon C three plus one upon C four. So one upon C three करेंगे तो one by four plus one by twelve. So one upon C dash C double prime is equal to यहाँ से देखो क्या आ जाएगा, ट्वेल्व को एलसीएम ले लेंगे तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और यहाँ पे वन आ जाएगा और सिंपली यहाँ से ये कितना हो जाएगा four divided by twelve. Okay, so C double dash is equal to क्या आ जाएगा, twelve divided by four that is equal to four three ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ जाएगा थ्री माइक्रोफेरेड। ओके, तो सिंपली यहाँ से देखो ये अरेंजमेंट मेरा कुछ इस तरीके का हो जाएगा, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे ए है, सो सिंपली यहाँ से ये आ जाएगा सी डैश और यहाँ पे आ जाएगा सी डबल डैश और यहाँ पे आ जाएगा मेरा बी। अब यहाँ पे देखो C dash and C double dash they are in parallel. Okay, तो यहाँ से C dash and C double dash are in parallel combination.
are in parallel combination. तो यहाँ से ए और बी के बीच में जो इक्विवेलेंट CAPACITANCE होगा हमारा वो क्या आ जाएगा, तो सिंपली यहाँ से ऐड हो जाएँगे, C इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, C prime plus C double prime. So C is equal to C prime है यहाँ पे हमारा 2 माइक्रोफैरेड और C डबल प्राइम है 3 माइक्रोफैरेड, तो 2 प्लस 3 करेंगे यहाँ से तो C इक्विवेलेंट आता है यहाँ पे हमारा 5 माइक्रोफैरेड। ओके, तो फर्स्ट फिगर के लिए जो इक्विवेलेंट CAPACITANCE है हमारा ए और बी के बीच में वो कितना आ रहा है, 5 माइक्रोफैरेड। ओके, अब देखो यहाँ पे सेकंड जो अरेंजमेंट हमें गिवन है तो वो कुछ इस तरीके का गिवन है यहाँ पे। ओके, ये कुछ ऐसे गिवन है यहाँ पे। तो इसके ए और बी के बीच में हमें क्या बताना है, इक्विवेलेंट CAPACITANCE यहाँ पे फाइंड आउट करना है। ओके, तो इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम ए मान लेते हैं और यहाँ पे ये मेरा वी है ए और बी के बीच में। तो क्या करते हैं, जो ए प्लेट है उसको हम पॉजिटिव चार्ज दे देते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं इसको पॉजिटिव चार्ज दे रहा हूँ, तो ये भी देखो एक ही प्लेट है तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और जो बी प्लेट है उसको मैं नेगेटिव चार्ज दे देता हूँ, इसको नेगेटिव दे देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो इक्विवेलेंट CAPACITANCE ए और बी के बीच में क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे देख लो, अ, जो हमारा CAPACITANCE होता है वो क्या होता है, two equal and opposite charges, अ, जो प्लेट्स पे होती हैं वही मिलके क्या बनाती हैं, CAPACITANCE बनाती है। तो यहाँ पे देख लेंगे कि कितने कॉम्बिनेशन बन रहे हैं प्लस और माइनस के। ओके, तो एक कॉम्बिनेशन देखो ये हमारा ये बन रहा है और एक कॉम्बिनेशन हमारा ये बन रहा है यहाँ पे माइनस प्लस का, और एक कॉम्बिनेशन हमारा ये बन रहा है। तो यहाँ पे टोटल कितने कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, 3 कॉम्बिनेशन बन रहे हैं। तो सिंपली ये किसमें हो गए, हमारे पैरेलल में हो गए ए और बी के बीच में। तो यहाँ पे इस अरेंजमेंट के लिए जो इक्विवेलेंट CAPACITANCE होगा ए और बी के बीच में, तो सी इज इक्वल टू हो जाएगा 3 एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में डी के equal. Okay, so equivalent CAPACITANCE आ गया यहाँ से हमारा क्या, इस अरेंजमेंट के लिए 3 एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में डी। ओके, अब देखते हैं देखो थर्ड फिगर। थर्ड फिगर में यहाँ पे ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट CAPACITANCE क्या होगा, तो सिंपली यहाँ से देखो जो सी वन है, सी टू, सी थ्री, ये किसमें लगे हुए हैं, हमारे पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगे हुए हैं। तो सिंपली यहाँ पे दे आर इन पैरेलल, तो सिंपली यहाँ से हमारा ऐड हो जाएँगे, तो C equivalent is equal to क्या आ जाएगा, C one plus C two plus C three. तो सिंपली इक्विवेलेंट सब सारे कैपेसिटर इक्वल ही हैं, तो सिंपली इसको मैं थ्री सी लिख सकता हूँ। So C equivalent is equal to क्या आ जाता है यहाँ से हमारा थ्री सी के इक्वल। ओके, अब देखो लास्ट फिगर पे देखते हैं। तो सिंपली यहाँ पे देखो मैंने बताया कि ऐसे वाले क्वेश्चन करने के लिए क्या करते हैं, ए प्लेट को हम पॉजिटिव चार्ज दे देते हैं, तो इसको मैं पॉजिटिव चार्ज दे रहा हूँ।
और जो बी प्लेट है उसको हम नेगेटिव चार्ज दे रहे हैं। ओके, इसको नेगेटिव चार्ज दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखते हैं, देखो कितना कॉम्बिनेशन बन रहे हैं प्लस माइनस के। एक कॉम्बिनेशन हमारा ये बन रहा है, एक कॉम्बिनेशन हमारा ये बन रहा है। तो यहाँ पे टोटल कितने कॉम्बिनेशन है, टू कॉम्बिनेशन है। तो सिंपली यहाँ पे दोनों कैपेसिटर किसमें हो गए, पैरेलल में हो गए। तो सिंपली यहाँ से जो इक्विवेलेंट capacitance है हमारा ए और बी के बीच में, वो आ जाएगा यहाँ से हमारा two epsilon naught A upon में डी के इक्वल। क्योंकि जो पैरेलल प्लेट capacitance होता है उसका जो capacitance होता है वो क्या होता है, epsilon naught A by D. तो यहाँ पे दो capacitance लगे हुए हैं, ये प्लस और माइनस के, देखो ये फर्स्ट हो गया और यहाँ पे ये सेकंड हो गया, तो टोटल कितने हैं, टू। तो इक्विवेलेंट capacitance आ जाता है यहाँ से हमारा two epsilon naught A by D के equal. Okay, so this these are answer for this questions. I hope you like this video and thank you so much for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।